Hello everyone, hope you all are doing well. आज मैं आपको बताऊंगी जो Panjab university Chandigarh का रिज़ल्ट है वो कब आएगा, एज सच क्या सिस्टम रहा है पिछले सालों से कि वो रिज़ल्ट कब रिलीज़ करते हैं। जैसे आप में से बहुत से स्टूडेंट हैं जिन्होंने फेब में एग्ज़ाम दिया है, जो फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनके मार्च में एग्ज़ाम हुए हैं और अप्रैल तक चले हैं, तो उनका रिज़ल्ट कब आएगा। जो थर्ड सेमेस्टर वाले हैं उनका रिज़ल्ट कब आएगा, फिफ्थ वालों का कब आएगा रिज़ल्ट, ठीक है। और मेन जो बात है कि रिज़ल्ट को देखते कैसे हैं, मेरिट लिस्ट क्या होती है, टॉपर लिस्ट क्या होती है, रिवैल्यूएशन का रिज़ल्ट कब आता है, जो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम के स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, बीए का रिज़ल्ट आने शुरू हो गए, एमए का रिज़ल्ट कब आएगा, ये सब कुछ हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको पहले बेसिकली बता दूं कि जिनका जो जिन्होंने फेब में एग्ज़ाम दिए हैं उनका जो रिज़ल्ट है वो जून एंड तक आपका आ जाएगा। जून एंड मतलब कि आपका 26, 27, 28 के अप्रोक्सी रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे जो बैचलर्स के स्टूडेंट हैं। जो एमए वाले स्टूडेंट्स हैं मैं अभी आपको शो करके बताऊंगी, उनका रिजल्ट तो आने ही शुरू हो गए। देखो सबसे पहले जो पंजाब यूनिवर्सिटी क्या फॉलो करता है, हायरार्किकल ऑर्डर फॉलो करता है। जो आपकी बड़ी क्लासेस होती हैं उनके रिजल्ट पहले आते हैं। जैसे पहले अभी आएगा फ़िफ्थ सेमेस्टर का रिजल्ट आएगा, चाहे आप बीए के हो, बीकॉम के हो, बीसीए के हो। उसके बाद आपका आएगा थर्ड सेमेस्टर का रिजल्ट, उसके लास्ट में आएगा फ़र्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट। क्योंकि देखो फ़र्स्ट सेमेस्टर के जो पेपर हैं वो भी आपके कब हुए हैं, मार्च में स्टार्ट हुए थे और अप्रैल तक चले थे, तो इतनी जल्दी। और जो फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट की जो स्ट्रेंथ होती है एज़ कंपेयर टू फिफ्थ और थर्ड सेमेस्टर वो ज़्यादा होती है, क्योंकि फ़र्स्ट सेमेस्टर में बच्चा छोड़ के नहीं जाता जल्दी से कॉलेज। फ़िफ्थ सेमेस्टर में किसी की जॉब लग जाती है, कुछ कोई और मेन रीज़न होते हैं तो बच्चे छोड़ देते हैं अपनी स्टडीज़ को। पर यहाँ होता है फ़र्स्ट सेमेस्टर में आपके एक कॉलेज में आठ सौ, आठ सौ, नौ सौ, हज़ार स्टूडेंट होते हैं। जैसे आपने अपने फॉर्म फिल्स करे होंगे, आपको पता होगा कि एक बीए के जो स्टूडेंट्स हैं, बीकॉम के तो चलो होगी सीटें कितनी होगी, सौ डेढ़ सौ सीटें होंगी एक कॉलेज में। बीए की कितनी होती है, नौ नौ सौ, आठ सौ सीटें होती है। तो उनकी कॉपीज़ चेक करना, इसलिए कहते हैं जो बीए का रिजल्ट होता है वो हमेशा एंड में आता है, चाहे फ़र्स्ट सेमेस्टर का सबसे लास्ट में ही आता है। देखा जाए तो सबसे ज़्यादा रीज़न क्या है इसका, आपकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है, कॉपीज़ की जो इवैल्यूएशन है सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा कॉम्बिनेशन में होते हैं, तो सारे सब्जेक्ट को कंबाइन करके तो सबके मार्क्स इवैल्यूएट करके इसलिए लास्ट में आपका रिजल्ट आता है। पर ये रिज़ल्ट ये बिल्कुल सही आता है रिज़ल्ट, कोई इसमें वो नहीं होती है डिस्क्रिपेंसी। अगर हो जाती है बाई चांस तो आप एडमिन ब्लॉक या उससे रिलेटेड भी आप Pu के जो एडमिन ब्लॉक है उससे कंसर्न कर सकते हो। तो अभी हम देखते हैं कि किन किन के रिजल्ट है जो आने शुरू हो चुके हैं। देखिए जैसे आप अगर इस पर क्लिक करोगे इस, इस पॉइंट पे, देखो ये आगे खुल गई आपकी वेबसाइट खुल गई Panjab university Chandigarh की। अब देखो इसमें डिफरेंट डिफरेंट जो हैं उनके रिजल्ट आ रहे हैं। तो आपने किस पे क्लिक करना है, दिसंबर या फरवरी 2021 पे।
आपने इस, देखो इस पर क्लिक करोगे, देखो जिन जिन के रिजल्ट आने शुरू हो गए, जैसे 28 मई को देखो किसका रिजल्ट आया, 28 मई को आपका मास्टर्स ऑफ आर्ट ज्योग्राफी का रिजल्ट आ चुका है 3rd सेमेस्टर का। देखो 1st सेमेस्टर का अगर आप देखोगे ना, इनमें अभी 1st सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है। मास्टर्स के जो रिजल्ट है वो आपके आने शुरू हो चुके हैं। पहले 5th सेमेस्टर का आएगा, क्योंकि मास्टर कितने साल की होती है, सिर्फ 2 साल की होती है, इसमें 4 ही सेमेस्टर होते हैं आपके। तो आपके इसलिए पहले 3rd सेमेस्टर का आ गया, अभी आपका फिर 1st सेमेस्टर का जल्दी आ जाएगा। जो, जो भी बच्चे हैं एमए के, जो बच्चे हमारे को देख रहे हैं, एमएससी के बच्चे हैं, एमसीए के, एमकॉम के, वो देख सकते हैं उनका जो रिजल्ट है वो 3-4 दिन में आने वाला है एमए वालों का। जैसे ही मास्टर्स के रिजल्ट आने ख़त्म हो जाएंगे, उनका कंप्लीट होगा, तो आपका शुरू किसका होएगा, बैचलर्स के रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। अगर आपको मैं दिखाऊं बैचलर्स के कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं, उनके रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, शो करती हूँ। ये देखो बैचलर ऑफ साइंस हो गया, फोर, फोर ईयर कोर्स है, 7 सेमेस्टर्स हो गए। बैचलर ऑफ कॉमर्स, देखो कॉमर्स का जो है बी कॉम 3rd सेमेस्टर वालों का रिजल्ट आ चुका है। किनका रिजल्ट आ चुका है, बी कॉम 3rd सेमेस्टर वालों का रिजल्ट आ चुका है। आप इस रिजल्ट पे क्लिक करोगे, आप अपना यहाँ रोल नंबर फिल करोगे तो आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है। जब इसका आपका बैचलर्स ऑफ आर्ट्स का रिजल्ट आएगा तो मैं आपको बताऊंगी कि क्या टॉपर लिस्ट रही है, कैसी मार्किंग स्कीम रही है, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर, ठीक है। उसके देखो आप डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स के यहाँ रिजल्ट भी ओपन कर सकते हो क्लिक करके। जिसने जोन से अपने उसमें रिजल्ट दिया है वो क्लिक कर सकता है। पर जो बीए, देखो मैं आपको बता दूं, जो BA फ़र्स्ट सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं, चाहे वो 3rd के हो फिफ्थ के हो, वो इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और उनका रिजल्ट यहाँ उनका सब क्लास शो होने लग जाएगी। उस क्लास से रिलेटेड वो अपना रिजल्ट खोलेंगे। देखो फिर देखो सबसे पहले किसका रिजल्ट आया था, बीसीए, ये देखो ना बीसीए का आ रखा है 5th सेमेस्टर का, बी, फिर आया 3rd सेमेस्टर का। देखो आप हरारकी देखो, पहले हमेशा 5th का आता है, फिर 3rd का आता है, फिर 1st का आता है। जैसे अभी यहाँ 3rd सेमेस्टर का आ गया, 1st का सेमेस्टर का बी कॉम फ़र्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट है वो हफ्ते या 2 हफ्ते में आने वाला है। जैसे ही आपका बैचलर ऑफ आर्ट्स का देखो यहाँ से रिजल्ट आने शुरू हुए थे ना, पहले BBA का आया था, इनके साथ इनके देखो डेट्स तक लिखी रहती है कि ये रिजल्ट कब आया है, ठीक है। दिसंबर 2020, आपने ये कंफ्यूज नहीं होना है, दिसंबर 2020 इसलिए लिखा है क्योंकि पंजाब यूनिवर्सिटी हमेशा 2 सेमेस्टर सिस्टम होते हैं ना, एक दिसंबर में पेपर होते हैं, एक मई में पेपर होते हैं, ठीक है। पर कोरोना करके पेपर आपके लेट हो गए हैं तो ये सेशन तो चेंज नहीं होएगा ना, ये चेंज नहीं होएगा, पर यहाँ इन्होंने चेंज कर दिया। ये देखो यहाँ ये क्लिक करके आपको पता लग जाएगा फेब और मार्च में आपने पेपर, बाकायदा आपने फेब और मार्च में पेपर दिए हैं। पर पंजाब यूनिवर्सिटी का सिस्टम क्या है, आपका दिसंबर में पेपर होता है और मई में होता है, इसलिए यहाँ सेशन वही लिखा है। जैसे आप अगर एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर रहे होंगे आप स्टूडेंट्स, अभी हम उसमें भी डिस्कस करेंगे, तो वहाँ आता है आपका एग्जामिनेशन फॉर्म मई 2021। देखो मई तो ख़त्म हो गया कि आपके मई में पेपर हुए नहीं हुए, पर सिस्टम यही है, दिसंबर में होएगा सेकंड सेमेस्टर आपका मई में चलेगा, इवन सेमेस्टर, ठीक है।
चाहे आपके पेपर जून में हो चाहे जुलाई में हो, एग्जामिनेशन फॉर्म पे तो मई लिखा हुआ है ना, वैसे चाहे आपने पेपर जनवरी में दिए हो, फैब में दिए हो, चाहे मार्च में आपके, चाहे अप्रैल तक चले हो, पर आपका सेशन तो वही कहलाएगा, ठीक है। इसलिए आप बच्चे ये भी बहुत से स्टूडेंट पूछ रहे थे कि एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते हुए हमारा मई को लिखा आ रहा है, हम तो पेपर हमारे तो जुलाई में होंगे, क्या हमारे अलग आएंगे? नहीं, वो Panjab university का अपना सिस्टम है। तो हम इसलिए आज डिस्कस कर लिया हमने कि कैसे रिजल्ट आपका हायरार्किकल बेसिस पर आएगा। देखो पहले आपका आएगा 5th का आएगा, फिर 3rd का आएगा, फिर 1st सेमेस्टर का आएगा लास्ट में। सबसे पहले 5th सेमेस्टर का रिजल्ट आएगा, चाहे BA के हो वो, चाहे B.Com के हो, चाहे BCA के हो, चाहे देखो मास्टर्स के रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं, मास्टर ऑफ आर्ट्स हो गया, MC हो गया, M.Com हो गए, जैसे ही इनके रिजल्ट आने ख़त्म होंगे वैसे ही आपके बैचलर्स के आने शुरू हो जाएंगे। जैसे कि अभी आप देखा जाए एग्ज़ाम के बीच में आता है रिजल्ट, जैसे आपके डेट शीट आ जाएगी, आप पेपर दे रहे होंगे अपना इंग्लिश का या SCP का, पंजाबी कंपलसरी का, तो उसके बीच में जो है स्टूडेंट्स के BA फ़र्स्ट सेमेस्टर का जो रिजल्ट आता है उनके बीच में आता है। तो आपका मोस्ट अप्रॉक्सीमेटली मैं आपका बोलूँ BA फ़र्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जो है ना आपका वो जून एंड में आ जाएगा। जून एंड में आपके पास आपका रिजल्ट होगा BA फ़र्स्ट सेमेस्टर का। क्यों होएगा? क्योंकि एक तो स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए देखो कॉपीज़ को चेक करने में टाइम तो लगता ही है एज़ कंपेयर टू 3rd और 5th सेमेस्टर। पर जो BA 5th सेमेस्टर का रिजल्ट है वो आपका 15 जून के आसपास मिल जाएगा आपको। उसके बाद जो 3rd सेमेस्टर का रिजल्ट है वही 20-25 के करीब। पर जो BA फ़र्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट है वो आपको जून एंड में, जो मैं बात हो रही है जून एंड तक मोस्ट प्रोबेबली आपका रिजल्ट आ जाएगा। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you very much.